बार्वी तक की पढ़ाई तो फ्री है, सरकारी स्कूलों में सब कुछ फ्री है, किताबें फ्री सब कुछ फ्री कर रहे हैं, कर दिया बार्वी के बाद आख का बच्चा अगर पढ़ने में बहुत तेज है इंजीनियरिंग बनना चाहता है, डक्टर बनना चाहता है तो कई बार होता न, कंपिटिशन के पेपर देने के लिए बड़े पैसे लगते हैं कोचिंग करनी पढ़ती है, उसकी भी चिंता मत करना उसका भी इंतजाम कर दिया, गरीबों के बच्चों को कोचिंग बिल्वाने के लिए दिल्ली सरकार ने स्कीम बनाई है अगर आपका बच्चा पढ़ने में तेज ए तो उसकी कोचिंग का खर्चा दिली सरकार उप्षाईगी आपार ना वारवी के बाद अगर आपका बच्चा कॉलिज जाता है कॉलिज में पढ़ाने के पैसे नहीं आपके पास उसकी भी चिंता मत करना दस लाख रुपए तक का लोन देगी आपके बेच बच्चे को सीधे आपको कोई गारंटी देने की जरूरत नहीं है कोई जमीन गिर भी रखने की जरूरत नहीं है कोई मकान गिर भी रखने की जरूरत नहीं है बैंक आपसे कुछ नहीं पूछेंगे सरकार जीर भी रखेगी अपनी तरफ से आपके बच्चे के लिए 10 लाख रुपए का लून सरकार दिल जाएगी आप तो बस पाउम भर गेना उसके बाद आपको कुछ कर नेकरना 10 लाख रुपए का लून लेके आपका बच्चा अच्छी से अच्छी पढ़ाई कर सकता है बेस्ट इंस्टिटूट में बेज़े अपने बच्चों को और जब पढ़के आ जाएगा जब उसकी नौफरी लग जाएगी नौफरी लगने के एक साल के बाद उसको लोन वापत करना शुरू करना बच्चा सीधा देगा माब आपको चिंता करने की जिम्मेदारी जिल्ली तरहाएगा और आपके नौकरी का भी इंतिजान करने जा रहे है इस साल हमने किल सेंटर खोला विवेक्ट वियर में जैसे हमारी इस्वर्कार है वह सब्सक्राइब है उसमें टूरिजम का कोर्स कराते हैं एक साल का कोर्स है बारवी के बाद एक साल का कोर्स है एक हजार बच्चे लेते हैं वो बायताद एक साल बारवी के बाद एक साल का कोर्स है एक साल करने के बाद हर बच्चे को सौफी सदी तीन साल होगा इंस्टिट्ट बने 100% सौफी सद कि इंस्चिट्यूट इस बहर हम बजट में पैसा संक्षन कर रहे हैं सत्र इंस्ट्ट्यूट बनाने जा रहें सत्र तो सकतर 10 जार बैस्जों की नोकरी का इंतजाम हो जाएगा बाइस अच्छी लेकिनि है गार्व कि अखतर आजार बैस्जों THE का इंतजाम तो आपके बच्चे के पैदा होने से लेके दिगरी लेने तक और उसके पाद उसकी नौकरी का इंतजाम करने पर दिल्ली सर्कार काम कर रही है